हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत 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 अच्छे होंगे। मैं हूं श्रेया झा और मैं आप सभी का वेलकम करती हूं हम सबके favourite YouTube channel JR college पे। ठीक है, हम लोग थे chapter number five forms of market. ठीक है, Forms of Market में हम लोग ने फर्स्ट लेक्चर में परफेक्ट कंपटीशन को कवर किया था। ठीक है, अब परफेक्ट कंपटीशन मतलब क्या? परफेक्ट कंपटीशन बहुत सारे बायर्स, ठीक है, सॉरी बहुत सारे सेलर्स सेम प्रोडक्ट, मतलब क्या होमोजीनियस प्रोडक्ट को एक मार्केट में सेल करते हैं, उसको हम परफेक्ट कंपटीशन बोलते हैं। ठीक है, आज हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम सीखने वाले हैं price discrimination under perfect competition. ठीक है, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन मतलब क्या? मतलब क्या प्राइस डिटरमाइन करना। ठीक है, किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस कैसे डिटरमाइन होता है ये हम इसमें सीखने वाले हैं। ठीक है, interaction between demand and supply, मतलब क्या, जहां पे डिमांड और सप्लाई का इंटरेक्शन होगा। ठीक है, मतलब क्या, जैसे ही समझ लो ये डिमांड है, ठीक है, और ये सप्लाई है, ये जो इंटरेक्शन पॉइंट है इसको ही हम बोलेंगे इक्विलिब्रियम। ठीक है, इसके बेसिक पे ही हमारा जो प्राइस प्राइस डिसाइड होगा वो इसके बेसिक पे ही होगा। ठीक है, यहाँ पे एक एग्जांपल भी दिया गया है कि एक आ, मतलब समझ लो एक सीजर है, ठीक है, अगर उसकी सिर्फ एक ब्लेड रहेगी तो क्या हम एक कपड़े को अच्छे से कट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। बट अगर दोनों सीजर एक दूसरे को साथ में इंटरसेक्ट करती है, ठीक है, साथ में एक इंटरसेक्ट करती है, तो हम एक क्लोथ को अच्छे से कट कर पाएंगे। ठीक है, ये हमारा price discrimination under perfect competition. ठीक है, देखते हैं क्या है। ठीक है, जब प्राइस एप्पल की एक मतलब समझ लो एक किलो एप्पल की प्राइस है टेन रुपीज। ठीक है, जब प्राइस टेन रुपीज थी तो मेरा डिमांड कितना था? फाइव हंड्रेड, मतलब क्या मेरा डिमांड बढ़ा। ठीक है, पर जैसे ही मेरा प्राइस बढ़ गया, ठीक है, तो मेरी क्या हुई, डिमांड कम हो गई, कितने, सौ रुपए से कम हो गई। ठीक है, पर जैसे ही तीस रुपए, मतलब क्या एक एप्पल की प्राइस जैसे ही तीस रुपए हुई, ठीक है, मेरी जो डिमांड थी वो कितने पे आ गई, थ्री हंड्रेड पे। और जैसे ही प्राइस फोर्टी पे गई, कितने पे आ गई, टू हंड्रेड, और फिफ्टी पे गई तो हंड्रेड। ठीक है, मतलब क्या यहाँ पे आप लोगों को क्या दिख रहा है, प्राइस और डिमांड में क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है। ठीक है, मतलब क्या मेरा प्राइस जैसे जैसे बढ़ रहा है मेरी डिमांड वैसे वैसे ही कम हो रही है। ठीक है, ये क्या था हमारा डिमांड था। अब सप्लाई देखते हैं। ठीक है, सप्लाई क्या बोलता है, जैसे ही आपका प्रॉफिट बढ़ेगा मेरा सप्लाई भी बढ़ाऊंगा मैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो एक सेलर है। ठीक है, वो एक सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि अगर मैं ज्यादा प्रोड्यूस करी, अगर मेरा सप्लाई ज्यादा हो रहा है, ठीक है, मतलब क्या मैं ज्यादा कमा रही हूँ। ठीक है, तो मैं ज्यादा ज्यादा कमाऊंगी तो क्या करूंगी, बोलूंगी ऑल ऑल प्रोडक्शन कर, और प्रोडक्शन कर, और प्रोडक्शन कर, ठीक है। कोई भी ऐसा बोलेगा कि अभी प्रॉफिट इतना हो रहा है डायरेक्टली बंद कर दो, ठीक है, नहीं बोलता है, ठीक है। मतलब क्या, मेरा जैसे ही डिमांड 500 था, मेरी क्वांटिटी ऑफ सप्लाई कितनी थी, 100 थी, ठीक है। जैसे ही 400 पे आई 200 हो गई। मतलब क्या, जैसे जैसे मेरा सप्लाई कम हो रहा है मेरी डिमांड भी कम हो रही है, मेरी प्रॉफिट भी कम हो रही है, ठीक है। जैसे जैसे मेरा डिमांड कम हो रहा है मेरी सप्लाई भी कम हो रही है। ये क्या है हमारा सप्लाई, और हमने फर्स्ट पहले क्या देखा, डिमांड, डिमांड डिमांड और प्राइस में क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है। और ये हमारा डिमांड और सप्लाई में क्या है, ये फंक्शनल रिलेशनशिप है, पॉजिटिव रिलेशनशिप है, ठीक है। इसको हम प्लॉट करके देखते हैं, ठीक है। ये हमारा प्राइस है, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ठीक है। इस पे हम लोग क्या करेंगे, पहले पहले हम लोग डिमांड का ये ग्राफ है इसको ड्रॉ करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या हमारा सप्लाई करेंगे, ठीक है। मतलब क्या ये जो पॉइंट है ये क्या है, ये हमारा इक्विलिब्रियम है, ठीक है। यहाँ इसके बेसिक पे ही हम किसी प्रोडक्ट की प्राइस डिटरमाइन करेंगे परफेक्ट कंपटीशन में, ठीक है। उसके बाद क्या मेरा मेरा जो प्राइस है वो कितने पे आ गया, मेरी जो सप्लाई थी, ठीक है, वो कितने पे, अभी समझ लो मैं यहाँ पे 100, 200, 300, 400, 500, ठीक है। मतलब क्या मेरी जो डिमांड थी वो कितनी है, 300, ठीक है। और मेरा जो प्राइस है वो कितना है, 30, 10, 20, 30, 40 और ये 50। मतलब क्या मेरी जो डिमांड और सप्लाई दोनों भी क्या है, सेम है, ठीक है। और पर मेरा प्राइस कितना है, 30। मतलब क्या मेरा डिमांड और जो सप्लाई है वो सेम है, वो साथ में आके एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है। तब मैं प्राइस कितना रख दूंगी, 30 रुपए। ये हमारा क्या है, मार्केट प्राइस। हम लोग ने ये फीचर्स में देखा था परफेक्ट कंपटीशन के कि हमारा जो परफेक्ट कंपटीशन है ना, उसमें हमारा जो ये परफेक्ट कंपटीशन में जो एक बायर है, सॉरी हाँ, एक सेलर जो है वो जो प्राइस डिटरमाइन करता है वो किसके बेस पे करता है, इक्विलिब्रियम के बेस पे, ठीक है। मतलब क्या हमारी गवर्नमेंट या हमारी मार्केट जो 30 रुपए का प्राइस डिसाइड करके देगी उस पर ही हम हमारे प्रोडक्ट को बेचेंगे, ठीक है। ये समझ में आया, बहुत इजी है, ठीक है। आपके टेस्ट में बहुत लेंथी है पर मैंने आपको एकदम शॉर्ट में करके और इजीएस्ट वे में करके दिया है, ठीक है। एग्जाम में आने के चांसेस हैं इसके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मोनोपोली, ठीक है। अब मोनोपोली मतलब क्या, ठीक है, मोनो मतलब क्या, सिंगल, ठीक है, और पोली मतलब क्या, सेलर, ठीक है। अब एक सिंगल सेलर, अब एक मार्केट में अगर सिंगल सेलर आएगा, ठीक है, अभी फॉर एग्जांपल मैं ऐसा है नहीं पर ऐसा हम लोग मान लेते हैं, ठीक है, ऐसा इमेजिन कर लेते हैं, अगर सिर्फ ये मार्कर सिर्फ मैं ही बना के मार्केट में बेच रही हूँ, ठीक है, अब मैं ही इसको सिर्फ मार्केट में बना के बेच रही हूँ, मतलब क्या मैं सिंगल सेलर हूँ, ठीक है, मैं अकेली ऐसी लड़की हूँ जो ये मार्क ये मार्कर बना रही हूँ और इसको मार्केट में ले जाके बेच रही हूँ, ठीक है। अब मेरी मर्जी मैं इसका प्राइस कितना भी रख सकती हूँ, ठीक है। अब मेरी मर्जी कि मैं इसको जो बना रही हूँ उसकी जो टेक्निक है ये किसी अनदर पर्सन के साथ शेयर नहीं करूंगी, क्योंकि शायद वो मेरे बदले मार्केट में आ गया तो और लोगों को कम रेट में अगर ये प्रोडक्ट देने लग गया तो मेरी मेरी मार्केट तो बंद हो जाएगी ना, ठीक है। मतलब क्या एक मोनोपोली, ठीक है, मतलब क्या एक सिंगल सेलर जो मार्केट में अपनी बाइंग एंड सेलिंग करता है उसको हम मोनोपोली कहते हैं, ठीक है। मोनोपोली मतलब क्या, ओनली सिंगल सेलर, सिर्फ एक सेलर रहेगा, ठीक है, मार्केट में, और जो क्या करेगा, सप्लाई करेगा प्रोडक्ट को, और जिसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं रहेगा मार्केट में, ठीक है, तभी तो वो अपने मन मन मर्जी का प्राइस दे सकता है ना। अगर क्लोज सब्स्टिट्यूट रहेगा तो क्या, अगर ये थम्स अप और कोका कोला रहेगा तो कोई किसी के पास भी जा सकता है ना। अगर ये इसके पास रेट अगर ज्यादा कर दिया तो लोग कोका कोला के पास जाएंगे, और कोका कोला अगर रेट बढ़ा दिया तो हम अपना दो रुपए बचाएंगे, ठीक है। इसके कुछ फीचर्स हैं, ठीक है, मोनोपोली के कुछ फीचर्स है। सिंगल सेलर, ठीक है, मोनोपोली क्या बोलता है, भाई मैं अकेला सेलर हूँ, मेरी मर्जी, मैं किसी को नहीं आने दूंगा, किसी को जाने नहीं दूंगा, मैं अपने मर्जी से प्रोडक्ट बना के बेचूंगा, तू मेरा क्या कर लेगा, ठीक है, उधर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है उसको, ठीक है। उसके बाद का नो क्लोज सब्स्टिट्यूट, उसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं रहेगा मार्केट में। अगर कोई किसी ने उसका क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं, इसका ऐसा प्रोडक्ट वो बनाएगा जिसका मार्केट में कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं रहेगा, ठीक है। उसके बाद क्या, बैरियर्स टू एंट्री, मतलब क्या उसको कोई बैरियर्स नहीं है, अगर उसकी जैसी प्रोडक्ट कोई और मार्केट में लाके बेचेगा तो वो पकड़ के उसको धोएगा, ठीक है। अब कोई भी इंसान है, अगर मैं ये मार्कर ही बना रही हूँ, ठीक है, अगर मेरे जैसा मार्कर कोई और बना के लाएगा, ठीक है, सेम मार्कर नहीं रहेगी, कुछ तो चेंजेस रहेगी उसमें, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, उसके ऊपर एक्शंस लूंगी ना, ठीक है। उसके बाद क्या, complete control over the market. अब मैं अकेले, अब, अब मैं अब ऐसा मान लो कि अगर अकेली बंदी मैं मार्केट में जाके ये प्रोडक्ट को, मैं अकेले हूँ जो ये मार्कर को बना के बेच रही हूँ मार्केट में, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, मैं ऐसा सोचूंगी कि मार्केट में सिर्फ और सिर्फ मेरा कंट्रोल हो, कोई और आके मार्केट को ना हथिया ले, ठीक है, मतलब क्या कोई और आके इस प्रोडक्ट को ना बेचने लगे, इस पे मैं ज्यादा ध्यान दूंगी, ठीक है, कोई भी देगा। उसके बाद क्या, प्राइस मेकर, मतलब क्या, अब सिंगल सेलर है भाई, ठीक है, उसके पीछे ना कोई आगे ना कोई पीछे, ठीक है, उसके ना तो कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट है, मतलब क्या अब मैं अपने मन मर्जी से जितना चाहूं उतना इस प्रोडक्ट का प्राइस रख सकती हूँ, चाहूँ तो सौ रुपए रख सकती हूँ, चाहे तो दस रुपए रख सकती हूँ, ठीक है, मतलब क्या मैं अपने मन मर्जी से इस प्रोडक्ट की प्राइस डिटरमाइन कर सकती हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन, मतलब क्या लोगों को देख के मैं अपना प्राइस डिटरमाइन करूंगी, ठीक है। अगर देखूंगी फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी, अभी देखो हमारा इंडियन रेलवे, ठीक है, वो क्या करता है, स्टूडेंट को कंसेशन देता है, ठीक है, फिर क्या ये जो सीनियर सिटीजन रहते हैं उसको भी कुछ कंसेशन देता है, ठीक है। अब कोई एसी में जाएगा उसका फेयर अलग है, कोई आ, टू व्हीलर मतलब थर्ड एसी में जाएगा उसका अलग है, कोई स्लीपर में जाएगा उसका अलग, मतलब क्या अलग अलग लोगों से अलग अलग प्राइस डिटरमाइन करेगा, ठीक है। उसके बाद क्या, no distinction between firm and industries. अब फर्म एंड इंडस्ट्रीज मतलब क्या, अभी फॉर एग्जांपल वोडाफोन, एयरटेल और ऐसी टेलीकॉम जो इंडस्ट्रीज है वो अगर साथ में आके काम करेगी उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इंडस्ट्रीज बोलेंगे। और बस सिर्फ एक एयरटेल कंपनी मेरे साथ आके काम करेगी उसको क्या बोलेंगे हम लोग, फर्म्स बोलेंगे, ठीक है। ये कुछ फीचर्स थे जो आप लोगों को बहुत इजीएस्ट वे में क्लियर हो गया होगा, ठीक है। फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ। मतलब सिंगल सेलर, सिंगल सेलर मतलब क्या, भाई मैं अकेला सेलर हूँ, ठीक है, मेरे आजू बाजू कोई नहीं है, मेरी मर्जी मैं अपने प्रोडक्ट कैसे भी बेचूं, ठीक है, मैं अकेला ही हूँ। नो क्लोज सब्स्टिट्यूट, उसका मार्केट में कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, ठीक है। ऐसा प्रोडक्ट बनाना है जिसका कोई मार्केट में सब्स्टिट्यूट नहीं है, ठीक है। बैरियर एंट्री मतलब क्या, बहुत सारे डिफिकल्टीज मतलब क्या, अभी मेरे जैसे प्रोडक्ट कोई और बना के बेचूंगा तो मैं उसको बना के बेचने नहीं दूंगा, ठीक है। उसके बाद क्या, complete and control over the market. अब मेरा कंट्रोल, अब मेरा ऐसा सोचना है कि मैं अपनी जो कंट्रोल है मार्केट में बहुत बेहतरीन तरीके से रखूंगा ताकि कोई भी मेरे जैसा प्रोडक्ट आगे बेच ना सके, ठीक है। उसके बाद क्या, प्राइस मेकर मतलब क्या, मैं अपनी प्राइस खुद डिटरमाइन करूंगा, कोई गवर्नमेंट नहीं करके देगी ना मार्केट करके देगी, भाई मैं अकेला सेलर हूं ना, मैं अपने बारे में सोचूंगा, ठीक है। मतलब क्या, मैं ज्यादा से ज्यादा रेट में भी दे सकता हूँ और कम से कम रेट में भी दे सकती हूँ, पर अगर मार्केट में कोई और आ गया तो क्या हो जाएगा, वो कम रेट में देने लगेगा तो भाई को भी कम रेट में देना ही पड़ेगा। इसके वजह से क्या, बैरियर एंट्री नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन मतलब क्या, अभी अलग अलग लोगों को अलग अलग, मतलब फॉर एग्जांपल अगर कोई अलग अलग लोग है उसको अलग अलग प्राइस देगा, उसको क्या बोलेंगे आप, प्राइस प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। उसके बाद क्या, इंडस्ट्रीज एंड फर्म्स मतलब क्या, सारे इंडस्ट्रीज साथ में आके काम करेगी उसको क्या बोलेंगे हम लोग, इंडस्ट्रीज बोलेंगे। और कोई एक एयरटेल कंपनी या कोई एक एक कंपनी साथ में आके काम करेगी उसको हम लोग फर्म बोलेंगे, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये फीचर्स बहुत अच्छे वे में क्लियर हो गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टाइप्स ऑफ मोनोपोली, ठीक है। अब मोनोपोली के कितने टाइप्स हैं, ठीक है, कितने हैं, सेवन है, ठीक है। फर्स्ट क्या है, प्राइवेट मोनोपोली। अब प्राइवेट मोनोपोली मतलब क्या, अब मैं हूं, ठीक है, अभी मेरे मेरा क्या है, इंडस्ट्रीज है, ठीक है। अब मेरा इंडस्ट्रीज है, मैं क्या सोचूंगी, मैं अपने बारे में सोचूंगी, ठीक है, मेरे अकेले का है, गवर्नमेंट है क्या इसमें, नहीं, मेरे अकेले का है, मेरे को कितना प्रॉफिट हो रहा है, मैं प्रॉफिट के बेस पे अपनी इंडस्ट्रीज को चलाऊंगी, ठीक है। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, private monopoly, control by individual and private firms, ठीक है। मतलब क्या, जो इंडिविजुअल लोग हैं वो लोग और कुछ प्राइवेट फर्म्स हैं वो लोग, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, private monopoly. Public monopoly, public monopoly मतलब क्या, हमारी गवर्नमेंट, ठीक है। अभी हमारी गवर्नमेंट है इंडियन रेलवे, ठीक है। अब इंडियन रेलवे है, वो क्या करेगी, अलग अलग लोगों को अलग अलग, अभी फॉर एग्जांपल अभी समझ लो अगर अचानक से इंडियन रेलवे रेलवे ने अपनी जो प्राइस है वो हाई कर लिया अपने टिकट्स की, अगर बढ़ा दिया तो क्या करेंगे, लोगों के पास कोई ऑप्शन है क्या, नहीं है, तो लोग क्या करेंगे उसके थ्रू ही जाएंगे। वो क्या हो गया हमारा पब्लिक मोनोपोली, ठीक है। उसके बाद क्या लीगल मोनोपोली, मतलब क्या, अभी फॉर एग्जांपल अभी हमारा डोमिनोज है, ठीक है, ये अमेरिकन कंपनी है, ठीक है, अभी वो यहाँ पे आया, उसको उसकी लोगो जो थी ना उसके लिए उसको बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स लगी होगी, ठीक है। अब वो सेम अब अगर अमेरिका का देख के इधर आके अगर अपना डोमिनोज खोल लेगा बिना उस पे उसको पैसा दिए तो क्या चलेगा क्या, नहीं। क्या कर सकता है वो, लीगल एक्शंस ले सकता है उस पे कि भाई तू मेरे जैसी कंपनी सेम नहीं बना सकता, तो कुछ अलग कर, मुझे कोई मतलब नहीं है, पर मेरी जैसी नहीं बना सकता, ठीक है। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लीगल मोनोपोली, ठीक है। नेचुरल मोनोपोली मतलब क्या, अभी हमारे नेचुरल क्लाइमेट्स के वजह से भी एक मोनोपोली, मतलब क्या, एक जो सेलर है उसको बहुत सारे इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर क्लाइमेट चेंज हो गया, बारिश हो गई, उसकी जो कल्टीवेशन है वो खराब हो जाएगी, ठीक है, इसके वजह से क्या होगा, हमारी जो नेचुरल मोनोपोली है इसे भी बहुत इफेक्ट है, ठीक है। उसके बाद क्या, सिंपल मोनोपोली मतलब क्या, एक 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 जो सेलर है वो सेम टाइप्स की प्रोडक्ट्स लोगों को प्रोवाइड कर रहा है, वो क्या होगा, सिंपल मोनोपोली। उसके बाद क्या, डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली मतलब क्या, अलग अलग लोगों से अलग अलग प्राइस लेगा, वो क्या रहेगा, डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली। मतलब क्या, फॉर एग्जांपल अभी मैं हूँ, ठीक है, अगर मैं समझ लो मैं एक सेलर हूँ, ठीक है, अभी कोई और आया उसको मैं क्या करूंगी, महंगे में दूंगी, पर मेरा फ्रेंड आया उसको क्या करेंगे हम लोग, प्रॉफिट देंगे ना, अपने दोस्तों के बारे में सब लोग सोचते हैं, ठीक है, उसको क्या करूंगी, सस्ते में दूंगी। अभी मेरे रिलेटिव आएंगे उनको भी सस्ते में दूंगी, ठीक है, पर कोई और अननोन पर्सन आएगा उसको क्या करूंगी, इसके ऊपर तो पूरा वाट लगा दूंगी, मतलब क्या जो इधर दिया है वो उधर से वसूलेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या, जॉइंट मोनोपोली मतलब क्या, दो दो से ज्यादा फर्म साथ में आके जब काम करते हैं उसको जॉइंट मोनोपोली बोलते हैं, और वो अपने प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के लिए जो काम करते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जॉइंट मोनोपोली, ठीक है। ये हमारे कुछ टाइप्स थे मोनोपोली के, ठीक है। प्राइवेट मोनोपोली मतलब क्या, हम इंडिविजुअल नॉर्मली, ठीक है, मतलब क्या, एकदम नॉर्मल पर्सन जो इंडिविजुअल फॉर्म है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्राइवेट मोनोपोली, ठीक है। पब्लिक मोनोपोली मतलब क्या, जो गवर्नमेंट के पास है हमारी इंडियन रेलवे, उसको कोई और नहीं चला सकता, ठीक है, सिर्फ मैं चला रहा हूँ, तू चला के दिखा फिर तुझे बताता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या, लीगल मोनोपोली, ठीक है। लीगल मोनोपोली मतलब क्या, अगर तू मेरा लोगो लोगो लेके जाके और तू अगर अपनी कंपनी खोलेगा ना तो मैं तेरी वाट लगा दूंगा, और गवर्नमेंट को बोल के तो तेरी तो पूछ ही मत, तेरे को रोडपति बना दूंगा, ठीक है। उसके बाद क्या, नेचुरल मोनोपोली मतलब क्या, हमारे क्लाइमेटिक के वजह से भी बहुत सारे मोनोपोलीज होते हैं जिनको इफेक्ट होता है, ठीक है। उसके बाद क्या, सिंपल मोनोपोली, जो ऑल सेम, जो सेम टाइप की प्रोडक्ट्स को आ, ये सेल करते हैं सेम प्राइस पे, ठीक है। उसके बाद क्या, डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली मतलब क्या, अलग अलग लोगों से अलग अलग पैसा लूंगी, मेरे दोस्त लोग को फ्री फ्री में तो नहीं दूंगी, थोड़ा बहुत तो लूंगी पैसा, ठीक है, जितना उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए मुझे लगा है, ठीक है। उसके बाद क्या, अगर अननोन पर्सन आया उसको क्या करूंगी, एकदम हाई रेट लूंगी, ठीक है। उसके बाद क्या, रिलेटिव आए उसको भी थोड़े थोड़े सस्ते में देते हैं ना, सब लोग देते हैं, ठीक है।
उसके बाद क्या है, जॉइंट मोनोपोली, दो दो से ज्यादा फर्म साथ में आके काम करती है प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस के लिए, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, जॉइंट मोनोपोली, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को मैंने आज जो पढ़ाया है बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हुआ होगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। अगर मेरी वीडियोस आप लोगों को अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कोई भी डाउट हो इस चैप्टर से रिलेटेड तो कमेंट करिए। Okay, thank you so much, bye bye.